नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पोस्ट ऑफिस भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ऑल इंडिया लेवल पे आपकी 12,800 से ज़्यादा पदों पे आपके आवेदन मांगे जा रहे हैं। आवेदन का पूरा प्रोसेस आपको बताने वाला है। वैकेंसी के बारे में सारी अप टू डेट जानकारी जानने के लिए आपको वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, ऑल इंडिया लेवल की मेल और फीमेल दसवीं पास, बारहवीं पास और ग्रेजुएट कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं इस वैकेंसी के लिए। सारी डिटेल जानने के लिए दोस्तों बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों भारतीय डाक विभाग इंडियन पोस्ट ऑफिस की तरफ से आपकी ऑफिशियल वैकेंसी रिलीज हो चुकी है, जिसमें आपके पोस्ट मास्टर, शॉर्टिंग असिस्टेंट और डाक सेवक के पदों पर आपके आवेदन मांगे जाएंगे। आवेदन के लिए आपको यहाँ पे कैटेगरी वाइज पोस्ट बता रही है कि आपकी U R, O B C, E W S, S C, S T और एक्स सर्विसमैन की कितनी पोस्टें रहेगी। तो आप डिटेल में एक बार अच्छे से चेक कर लीजिएगा। टोटल मिला के बारह हज़ार आठ सौ पदों पर आपके आवेदन मांगे जा रहे हैं इंडियन पोस्ट ऑफिस GDS की तरफ से। जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है लास्ट डेट से पहले पहले आवेदन ज़रूर कर लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले हम देख लेते हैं एज लिमिट का क्राइटेरिया। तो आपको बता दूं कि मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 40 साल का एज लिमिट का क्राइटेरिया यहाँ पे मांगा गया है। एज रिलैक्सेशन भी आपका लागू होने वाला है। दोस्तों अगर एप्लीकेशन फ़ीस की हम बात करें तो आपको बता दूं कि यहाँ पे U R, E W S, O B C candidates के लिए सौ रुपये फीस रहेगी मात्र। और अगर हम बात करें यहाँ पे एस सी, एस टी और फीमेल कैंडिडेट्स के तो कोई भी चार्जेस नहीं रहेंगे। पेमेंट का मोड आपका ऑनलाइन रहेगा, जिसमें debit card, credit card, net banking किसी के भी थ्रू आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना पड़ेगा, इसके लिए आपको यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको यहाँ पे मेंशन करने वाला हूँ। वहाँ पे जाके आप यहाँ पे बेसिक रजिस्ट्रेशन और डिटेल रजिस्ट्रेशन करके यहाँ पे दो पार्ट्स के अंदर आप आवेदन कर सकते हैं। पूरा प्रोसेस जानने के लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करनी पड़ेगी, जो कि आपकी रहने वाली है W W dot A P post dot in. इसके बाद में दोस्तों बाकी की यहाँ पे सारी डिटेल्स भी आपको बताने वाला हूँ, तो यहाँ पे आप वीडियो के अंदर बने रहिएगा। तो दोस्तों इंडियन पोस्ट ऑफिस की आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना पड़ेगा। लेफ्ट साइड साइड में सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन पैनल दिखेगा, उसके बाद में आपको रजिस्ट्रेशन का पैनल दिखेगा, फिर फीस पेमेंट दिखेगा, अप्लाई ऑनलाइन का पेमेंट आपको दिखेगा। यहाँ पे नोटिफिकेशन के आपके यहाँ पे लाइव सर्कल्स दिख जाएंगे। यहाँ पे आंध्र प्रदेश, आसाम, बिहार, छत्तीसगढ़ पूरे ऑल इंडिया लेवल की आपकी वैकेंसी रिलीज हो चुकी है। आवेदन जरूर कीजिएगा, काफ़ी अच्छी वैकेंसी आपकी रहने वाली है। ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट मेल और फीमेल दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है, अगर आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है या फिर आपको अप्लाई करना है तो सारा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। वहां से जाके आपको वैकेंसी के बारे में सारी अपडेट मिल जाएगी। तो दोस्तों जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है, दसवीं पास, बारहवीं पास और ग्रेजुएट कैंडिडेट वैकेंसी के लिए अगर आवेदन करना चाहते हैं तो ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट जरूर कीजिएगा। अब यहाँ पे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।